Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा knitting पैटर्न। ये देखिए, इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater full sweater में, बच्चों के sweater में, मफलर में डाल सकते हैं। ये देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो सिक्स के मल्टीपल से होंगे, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा रखने होंगे ए स्टिच के लिए। और फ्रेंड, ये जो डिज़ाइन है ये एट रो का डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड बनाते हैं। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने थर्टी एट फंदे लिए हैं, थर्टी सिक्स फंदे सिक्स के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं स्टिच के लिए और नीचे से बेस देने के लिए टू रो उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए, जब भी आपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना हो तो आप इसे राइट साइड से ही स्टार्ट करोगे। तो देखिए कैसे करेंगे। ये इसकी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। ये देखिए, इस सारी रो को हम ऐसे सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है, सेकंड रो है रॉन्ग साइड। अब इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए सेकंड रो कंप्लीट हो गई है। थर्ड रो है राइट साइड। अब देखिए इस रो में ए स्टिच ऐसे ही उतारेंगे और यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम ये सिक्स फंदे लेंगे और इसको राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे। इसको हमने इस तरफ को ट्विस्ट करना है। तो बैक लूप से हम तीन फंदे आगे लेकर आएंगे और आगे वाले तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे। ये देखिए फिर से इसको वापस से लेफ्ट नीडल पर शिफ्ट करेंगे और सिक्स फंदों को सीधा बना लेंगे। One two three four five six. ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने देखिए सिक्स फंदे लिए और इसको लेफ़्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट किया है और इसको सीधा बुना। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। ये हमारा सिक्स फंदों का पैटर्न है। ये देखिए काउंट करेंगे one two three four five six. फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। ये देखिए सिक्स फंदे लेंगे और इनको राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे। बैक लूप से तीन फंदे आगे लाएंगे और आगे वाले तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे। ये देखिए और सीधा बना लेंगे। Two three four five six. ये देखिए फिर से सिक्स फंदे लेंगे। चाहे आप इसको इस तरह भी कर सकते हैं। ये देखिए पहले तीन फंदे स्टार्टिंग के राइट नीडल पर ले लेंगे, फिर तीन फंदे पीछे वाले पहले बुन लेंगे। वन टू थ्री। फिर देखिए ऐसे ये बिना बुने जो फंदे हमने लिए थे इसको हम लेफ्ट नीडल पर पहले शिफ्ट कर लेंगे ऐसे, और ऐसे इनको उतारेंगे। बैक लूप से ये वाले तीन फंदे जो हैं इनको यहाँ पर लेकर आएंगे। ये हमने बुने हुए हैं तीनों फंदे। अब ये वाले फंदे तीनों बुन लेंगे। ये देखिए टू थ्री। ये देखिए चाहे आप ऐसे उतार कर कर लीजिए, चाहे आप ऐसे कर लीजिए, जैसे भी आपको इजी लगे वैसे ही आप कर सकते हैं। तो देखिए फिर से हम ऐसे ही सिक्स फंदे ट्विस्ट करेंगे और इसको सीधा बना लेंगे। One two three four five six. ये देखिए ऐसे ही एंड तक सभी फंदे बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। जितने भी फंदे होंगे सभी को हमने ऐसे ही एंड तक बना लेना है। फिर से लास्ट टाइम तीन फंदे आगे लाएंगे और आगे वाले तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे और सीधा बुन लेंगे। One two three four, five, six, S सीधा बना लेंगे। ये देखिए थर्ड रो कंप्लीट हो गई है, फोर्थ रो है रॉन्ग साइड। इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इसकी जितनी भी रॉन्ग साइड होगी उसको हम उल्टा उल्टा ही बना लेंगे। रो फाइव राइट साइड, ये देखिए इस सारी रो को सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। रो सिक्स रॉन्ग साइड, इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। रो सेवन राइट साइड, अब देखिए स्टिच ऐसे ही उतारेंगे और स्टार्टिंग के तीन फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू थ्री। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। अब हम फिर से सिक्स फंदे लेंगे। पहले हमने इन फंदों को इस तरफ को ट्विस्ट किया था, अब इनको इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे। तो देखिए फ्रंट लूप से तीन फंदे पीछे वाले आगे लाएंगे और आगे वाले तीन फंदे बैक लूप से पीछे लेकर जाएंगे। और सिक्स फंदे सीधे बना लेंगे, one two three four five six. ये देखिए स्टार्टिंग के फोर फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने सिक्स फंदे लिए और इसको इस तरफ को ट्विस्ट किया है, लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किया है। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करते हुए जाएंगे। सिक्स फंदे हम लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे। ये सारे सिक्स फंदे जितने भी होंगे एंड तक हमारे, इसको हमने लेफ्ट टू राइट ही ट्विस्ट करना है। तो देखिए ऐसे बैक लूप से तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे। और सीधा बना लेंगे, one two three four five six. ये देखिए फिर से ऐसे सिक्स फंदे चाहे आप ऐसे उतार कर इनको ट्विस्ट कर लीजिए। ये देखिए ऐसे, चाहे आप इनको दूसरी नीडल पर लेकर भी शिफ्ट कर सकते हैं। और सिक्स फंदे सीधे, one two three four five six. फिर से सिक्स फंदे ऐसे लेंगे, आगे वाले सिक्स फंदे, तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे, पीछे वाले तीन फंदे आगे लेकर आएंगे और इनको सीधा बना लेंगे। One two three four five six. फिर से ये देखिए ऐसे ट्विस्ट कर लेंगे और सीधा बना लेंगे। One two three four five six. अब देखिए लास्ट के तीन फंदे हैं, सीधे बनाएंगे। वन टू थ्री, स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। रो सेवन कंप्लीट हो गई है। रो एट है रॉन्ग साइड। इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, रो एट कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। एक बार देख लीजिए कैसे करेंगे। ये देखिए फर्स्ट रो इसकी ऐसे सारी सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है और ऐसे ही बार बार इसकी वन टू एट रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए, इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड, आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friend for watch my video.